गुड मारिंगा स्टुडेंट्स यह आपका पार्ट थर्टीन वीडियो इस चेप्टर का पार्ट थर्टीन वीडियो में प्रसनावली 1.6 पर है और कोसर नमबर है वन करहें यदि एक्स और वाई दो ऐसे समुझ हैं कि समुझ एक्स के अउयों की संक्या कितनी है सत्रह है वा अचले वीडियो में आपको सारे फॉर्मले इसके बताए थे इससे सारे फॉर्मले आपको सम्झा दिये थे आपको याद रखना है आपको बन जाना वाँ ऐ इंटरसेक्षन भी था यहाँ एक्स इंटरसेक्षन वाई है कोई फरक नहीं परने विला है यह आ और भी समझो क् 40 में से 38 घटा दो आपका 2 आ गया NX intersection Y 2 हो गया चलिए अगला question देखिए दो नम्मर क्या दिया है यदि X और Y दो ऐसे समझे हैं कि X union Y में 18 होगे हो है X में 8 होगे हो है Y में 15 होगे हो तो हमें X intersection Y में कितने होगे होगे यह निकालना है अरे पास NX union Y दिया है 18 NX बराबर में है 8 NY बराबर में है 15 हमें क्या निकालना है NX intersection Y किया होगे हो तो इसका formula लगा देते हैं पिछले question के तरह तो है NX intersection Y बराबर में क्या हो जागा NX plus NY minus N AX union Y NX union Y यह नहीं हो जागा जी तो इसके अव्यों 8 है इसका 15 है और यहाँ minus 18 ठीक है इन दोनों को जोड़ो यहाँ जोड़ेंगे तो आपका आजागा 23 और 23 में से 18 घटाएंगे तो आपका यहाँ से आजाएगा 5 तो यानि कि X intersection Y के वहोगे हो कि दोनों बोल सकते हैं यहाँ मान लेते हैं एक क्या दिया है लिए हिंदी बोलने वाले व्यक्तियों का समुछ या समुछ नियुपित करें और भी जो है अंग्रेजी बोलने वाले व्यक्तियों का समुछ को दर्सा रहा है चलिए अब इसके बाद कोस्टन में देखिए आपके हिंदी बोलने वाले कितने हैं धाई सो है अंग्रेजी बोलने वाले कितने हैं उनकी संख्या दो सो है अच्छा चार सो टोटल ब्यक्ति है तो टोटल च चार सूब 1 यानिकी एउनिय्ग टोटल मिला के हींदी और अंग्रेजी बोलने वाले टोटल मिला के कितने लोग चार सूब यहीं हमें निकल नहीं निकाल ला हैं तो यहां यहां 200 और यहां पर 400 तो यह दोनों जोड़ दो साड़े 400 और साड़े 400 में से 400 गया तो 50 आ गया 50 ऐसे व्यक्ति है जो दोनों भासा जानते हैं चलिए अगला कॉश्चन चार नमर यादि S और T दो ऐसे समुझा है कि S में 25ॐ है और T में अव्यों की संख्या 32 है और दोनों के इंटर सेक्शन में एस इंटर सेक्शन T में जो दो की संख्या 11 है ठीक है तो हमें स यूँनियन टी के कितनी अव्यों हों गांगा है यादि हमें है 11 इसका है 32 और इसका है 11 इन दोनों को जोडते हैं तो 33 में से 11 घटा देंगे यानि कि 42 आ जागा एस यूनियन टी जो होगा 42 हो गया चलिए अगला कोशन देखिए पाइफ नंबर यदि एक्स और वाई दो ऐसे समुझे हैं कि एक्स में 40 हो है एक्स में 40 हो है एक्स यूनियन वाई में एक्स यूनियन वाई में आपके कितने हो है 60 हो है एक्स इंटरसेक्शन वाई में कितने हो है आपके 10 हो है तो हमें वाई में कितने हो है यहां निकलना है चलिए तो इन चारों में से कोई भी तिन दिया होगा तो निकल लिएगा हमार एक फॉर्मुला यहां रख दिया और बराबर में आपका 60 इसका वैलु कितना है आपका 40 है एन-स का वैलु आपके पास कोशन में 40 दियाना है Sवरी कुछ TECNICAL problem हो गई इसका value दिया है आपके पास 40 इसको निकालना है और इसका value कितना दिया है 10 बराबर में 60 इसमें से इसको घटा देंगे 30 तो n y प्लस 30 बराबर में है 60 इसको ले जाकर उदर घटा देंगे तो n y बराबर क्या जाएगा, 60 में से 30 घटा दो, यानि कि 30 अवय हो जाँगे वाई में, समझ गए, चलते हैं, अगले कोशन पर कोई दिक्कत नहीं है, चलिए अगला कोशन देखिए, कर अच्छे नमर 70 व्यक्तियों के समुन में, 37 कोफी और 52 चाय पीना पसंद करते हैं, और प्रत व्यक्ति हैं, जो काफी और चाय दोनों को पसंद करते हैं, तो हमान लेते हैं, माना, ए क्या है, ए जो है, आपके काफी पीने वाले, ऐसे लिख लेंगे तो अच्छा रहेगा, काफी पीने वाले, काफी पीने वाले, काफी पीने वाले, ब्यक्तियों का समुझ, ब्यक्तिय पीने वाले हैं चाय पीने वाले या चाय पसंद करने वाले चाय पीने वाले व्यक्तियों का व्यक्तियों का समझ्झ जिनको चाय पसंद है वो है चलिए तो आपके पास देखिए यहां पे कौफी पीने वाले व्यक्तियों का दोटल है 37 और चाय पीने वाले चाय पीने वाले तो टोटल किते हैं 70 व्यक्ति हैं तो हमें दोनों पे पसंद करने वाले यानि कि A intersection B की संख्या निकाले है तो NA intersection B निकाला है simple है यार यहां NA plus में NB minus NA union B चलिए तो इसको solve कर देते हैं यह है 37 यह है 52 और माइनस में 70 इन दोनों को जोड़ोगे तो यहां पर साथ दुनों और पास तिन आठ 89 माइनस 70 घटा देंगे यहां पर 19 ब्यक्ति ऐसे हैं जो दोनों पर पसंद करते हैं तो कितने ब्यक्ति ऐसे हैं जो केवल टेनिस पसंद करते हैं किन्तु क्रिकेट इंक मतलब टेनिस खेलेंगे लेकिन क्रिकेट उनको पसंद नहीं है कितने ब्यक्ति टेनिस को पसंद करते हैं, फिर कहा रहा है कितने ब्यक्ति टेनिस को पसंद करते हैं, दोनों में फार्क है, यहां कहा रहा है कितने ब्यक्ति केवल टेनिस पसंद करते हैं, क्रिकेट नहीं, मतलब कि टेनिस तो कल दे लेकिन क्रिकेट नहीं, और कितने ब्यक्त क्रिकेट है और दूसरा टेनिस है तो माल लेते हैं माना ए बराबर क्या है क्रिकेट क्रिकेट पसंद करने वाले क्रिकेट पसंद करने वाले करने वाले व्यक्तियों का समुझ व्यक्तियों का समुझ जो है वह ए नियुपित कर रहा है ठीक है और बी हम लोग माल नेतने हैं भी टेनिस वाले हैं टेनिस पसंद करने वाले टेनिस पसंद करने वाले टेनिस पसंद करने वाले टेनिस पसंद करने वाले व्यक्तियों का व्यक्त का समुच्छ वह क्या है आपका भी है चलिए मिना कर टोटल समुझ में अचाहिए कि 45 चालिस आजिसे जो है जो क्रिकेट पसंद करते हैं यह बराबर में दिया है 40 10 ऐसे हैं जो दोनों पसंद करते हैं यानिकि A intersection B बराबर में दिया है 10 कितने केवल Tennis पसंद करते हैं किन्तू cricket नहीं मतलब Tennis यानि B पसंद करते हैं A पसंद नहीं करते यानिकि N B minus A निकालना है ठीक है फिर कितने व्यक्ति Tennis पसंद करते हैं यानि कि NB भी निकालना है तो पहले हमें NB निकालना होगा चलिए तो यहां पर हमारे पास N A union B तो दिया है न जी 65 तो इसके according आप formula लगा दो N A plus में N plus में NB और माइनस N A intersection B बराबर में 65 तो इसका value कितना है तो इसका value 40 है NB तो हमें निकालना है और इसका value कितना है तो इसका 10 है और बराबर में 65 इसमें से इसको घटा देते हैं तो NB बराबर में आ जागा 35, यानि कि 35 ऐसे ब्यक्ती है, जिनको टेनिस पसंद है, ठीक है, अच्छा, अब हमें निकाला है, NB-A, तो NB-A निकालना है, तो हम लोग जानते हैं कि NB, NB, second वाले के लिए चलना है, हम लोग first वाले के लिए अब चलना है, यह तो second वाले के लिए है, अब first वाले के लिए, NB बराबर होता है, NB-A, और प्लस में N-A intersection B, मैंने यह formula लिखवा रखा है ना जी, NB का value 35 आगया, हम यहाँ निकालना है, NB-A निकालना है, और इसका value आपके पास 10 दिया, यह जाकर उदर घट जागा, 25 आ जागा ला, NB-A 25 आगया, यानि कि यहाँ पर वो आगया, वो व्यक्ति जो टेनिस तो पसंद करते हैं, लेकिन क्रिकेट नहीं पसंद करते हैं, वो भासा बोल सकते हैं, कितने व्यक्ति इन दोनों ही भासाओं में से कम से कम एक भासा बोल सकते हैं, यानि कि दोनों भासा भी बोल सकते हैं, या दोनों में से कोई एक भी और दोनों भी बोल सकते हैं, ठीक है, इसका मतल़ ही ना हुगा, चलिए, तो यहाँ मालत है माना, यह बराबर मालेते हैं कि फ्रेंच फ्रेंच बोलने वाले बोलने वाले ब्यक्तियों का समझ्च है आपका एक निरूपित कर रहा है ठीक है अच्छा भी बराबर में मालेते हैं एस्पैनिस बोलने वाले ब्यक्तियों का समझ्च वह भी है ठीक है चलिए क्या कर रहा है कि एक कमिटी में 50 ब्यक्ति जो है फ्रेंच बोलते हैं एने बराबर 50 और 20 ब्यक्ति जो है वह एस्पैनिस बोलते हैं और दोनों बोलने वाले याणि A intersection B वह कितने हैं 10 हैं फ्रेंच और स्पैनिस तो कम से कम एक भासा बोलने वाले हैं A Union B हमें निकालना है तो हमें एन A union B निकालने के लिए बहुत ही सिंपल है इसका फॉर्मूला इसका वेलू कितना है, पचास है, इसका वेलू यहां बीस है और इसका वेलू हमने दस निकाला है, यह सतर में से दस घटा देंगा, यह जो दोनों भासा में से कम से कम एक भासा बोलते हैं, बस यही कोस्टन थे, आपके exercise यह भी complete हो गया, कितना अच्छा interesting chapter है, आपको बहुत मज़ा भी आया होगा पढ़के अगले वीडियो में बीड़ प्रस नुवाली को भी देखना है कोई दिक्कत नहीं होने वाली है आप प्लीज भी वीडियो को लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इसे लिटे जो भी आपको वीडियो देखना होगा सीधे डिस चैनल की वीडियो आपको कैसे लगते हैं वैसे तो मैं बहुत ही इंट्रेस्टिंग तरीखे से बहुत ही अच्छे तरीके से आपको बढ़ाता हूं जहां तक मुझे पता है लेकिन आप भी कॉमेंट किया करो बताया करो अगर कुछ कमी हो उसको भी बताओ उ उसको भी हम ल अगले वीडियो में दूर करेंगे तो प्लीज आप लोग ऐसा ध्यान रखेंगे थैंक्स पर वाचिंगे वीडियो कॉमेंट जरूर करना वीडियो में ठीक है